हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि जो कॉलेजेस हैं कब तक खुलेंगे, स्कूल कब से चालू होंगे। फ्रेंड्स, आप लोग देखते होंगे कि लॉकडाउन के बाद बहुत सारे ऑफिस और कंपनियां कम से कम 50 परसेंट वर्कर के साथ चालू हो गई है और अभी तक कॉलेज नहीं खुले हैं। तो इसके लिए अलग अलग जो स्टेट गवर्नमेंट हैं अपनी अपनी नीति बना रही हैं। जो यह है अमर उजाला पेपर में 18 तारीख को 18 जून के पेपर में निकाला था कि कब खुलेंगे स्कूल, अनलॉक की प्रक्रिया का आगाज जानिए इन सात राज्यों में कब से शुरू होंगे विद्यालय। यानी जिस राज्य में कोरोना की केसेस कम है उस राज्य में स्कूल और कॉलेज को खोलने की तैयारियां काफ़ी तेज़ी से चल रही हैं और इसमें जो स्टेट स्टेट गवर्नमेंट है अपना अपना नीति बना रही है कि कब से कॉलेज को खोलना सही होगा या न खोलना सही होगा। चूँकि कॉलेज और स्कूल जो बंद हैं वो लगभग डेढ़ साल हो चुके हैं, इसलिए जो भी स्टेट गवर्नमेंट है वो सोच रही है जल्द से जल्द कॉलेज को खुला खोला जाए, जिससे बच्चों की जो स्टडी है या ज़्यादा प्रभावित हुआ है। तो इसके लिए हम आज बात करेंगे इसमें कौन कौन से स्टेट गवर्नमेंट अपनी क्या टाइमिंग बता रही है। फ्रेंड्स, देश में कोरोना संक्रमण की वजह से उत्पन्न परिस्थितियों को मद्देनज़र रखते हुए विभिन्न तरह की पाबंदियां लगाई गई थीं। देश के सभी विद्यालय और महाविद्यालय को बंद कर दिया गया था, लेकिन जब भारत में कोरोना के मामले अब कम होने लगे हैं, इसकी वजह से राज्यों द्वारा अनलॉक की प्रक्रिया अपनाई जा रही है। ऐसे में कई राज्यों ने अब विद्यालय को खोलने का निर्णय लिया है। कुछ राज्यों में शिक्षकों और कर्मचारियों के लिए स्कूल खोलने का निर्णय लिया गया है, वहीं कुछ ने अभी तक कोई निर्णय नहीं लिया है। आइए जानते हैं कि कौन सा राज्य कब तक अपने कॉलेज को खोलने या स्कूल को खोलने की नीति बनाई है। तो पंजाब गवर्नमेंट जो है वह वहाँ के शिक्षा मंत्री हैं विजय इंदर सिंगला ने 22 मई को यह घोषणा किया कि राज्य के सभी स्कूल सरकारी, अर्ध सरकारी हों या निजी हों, 24 मई से 23 जून तक छात्रों, शिक्षकों और स्टाफ सदस्यों के लिए बंद रहेंगे। और दिल्ली गवर्नमेंट जो है तीसरे लहर की संभावना और कोरोना की मौजूदा हालात को देखते हुए विद्यालयों को ऑनलाइन मोड में काम करने का निर्देश दिया गया। अभी गोवा के जो स्टेट गवर्नमेंट है क्या बोल रही है, तो मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हैं वहाँ के, और उन्होंने कहा है कि राज्य भर के विद्यालयों को 21 जून से ऑनलाइन मोड में शुरू किया जाएगा। शिक्षा निदेशालय ने गुरुवार को एक परिपत्र जारी कर सभी शिक्षकों को 21 जून से स्कूल में उपस्थित होने के निर्देश दिए हैं। यही जम्मू कश्मीर जो गवर्नमेंट बोल रहा है कि राज्य में मौजूदा स्थिति का बारीकी से आकलन करने के बाद सभी विद्यालयों और महाविद्यालयों को 30 जून तक बंद रखने का निर्देश दिया गया है। उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने प्राथमिक और उच्च प्राथमिक स्कूल को एक जुलाई से फिर से खोलने का फैसला किया है। हालांकि सरकार ने केवल शिक्षकों और प्रशासनिक कर्मचारियों को स्कूल का दौरा करने की अनुमति दे दी है। यानी जो एक जून से कॉलेज खुलेगा तब से उसमें सरकारी केवल शिक्षक और प्रशासनिक कर्मचारी ही स्कूल का दौरा करने की अनुमति मिली है। इस बीच छात्र नए शैक्षणिक सत्र प्रवेश प्रक्रिया को पूरा कर सकते हैं, न्यू एडमिशन ले सकते हैं, लेकिन अभी जो क्लासेस नहीं चलेंगे। हरियाणा गवर्नमेंट यहीं पर बोली है कि शिक्षा मंत्री कंवर पाल ने वहाँ के हैं, राज्य के सभी स्कूलों को 30 जून तक बंद रखने और गर्मियों की छुट्टियां बढ़ाने के आदेश दिए हैं। मध्य प्रदेश गवर्नमेंट बोला है कि गुरुवार को राज्य सरकार ने आधिकारिक अधिसूचना जारी कर स्कूल खोलने की जानकारी दी है। बता दें कि प्रदेश में 30 जून तक सभी सरकारी स्कूलों में दाखिले की प्रक्रिया जारी है, यानी एडमिशन चल रही है। वहीं सभी सरकारी स्कूलों में शैक्षणिक और गैर शैक्षणिक स्टाफ की शत प्रतिशत उपस्थिति रहेगी। अभी नियमित कक्षा शुरू करने की अनुमति कोई नहीं दी गई है। तो फ्रेंड्स, हम लोग चाहते हैं कि जल्द से जल्द जो कोविड नाइन्टीन की केसेस हैं वो कम हो जाएं और जो कॉलेज और विद्यालय हैं, स्कूल हैं, वो जल्द से जल्द खुल जाएं, ताकि डेढ़ साल की जो पढ़ाई है वो बच्चे बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है पढ़ाई में। तो हम आशा करते हैं कि आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा। जैसे ही न्यू अपडेट आएगा आप लोगों को बताने की कोशिश करेंगे। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं फिर से अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।